नमस्कार दोस्तों, मैं Rajeev Ranjan Prasad. जिस देश की महारानी आज भी लूटा हुआ कोहिनूर अपने राजमुकुट में सुशोभित करती हो, वह अब सहिष्णु होने जा रहा है। ब्रिटेन की विपक्षी लेबर पार्टी ने 12 दिसंबर को होने वाले चुनावों के लिए अपना घोषणा पत्र जारी किया है, जिसमें उसने जलियावाला बाग कांड में मारे गए लोगों के लिए संवेदना व्यक्त करने के साथ माफी मांगने की बात कही है। इसके साथ ही साथ इस विपक्षी पार्टी ने ब्रिटेन के औपनिवेशिक अतीत की जांच करने की बात भी कही है। अभी कुछ समय पहले ब्रिटेन की प्रधानमंत्री टेरेसा ने भी जलियावाला बाग नरसंहार के 100 साल पूरे होने पर इस घटना के लिए अफसोस जताया था, हालांकि उन्होंने माफी नहीं मांगी। लेबर पार्टी ने जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए माफी मांगने की बात कही है, तो सोचता हूं कि ब्रिटेन किस किस बात के लिए माफी मांगेगा। क्या इस बात के लिए वे माफी मांगने के लिए तैयार हैं कि 200 साल जिस धरती पर उन्होंने शासन किया, उस देश की भाषा, समृद्धि, संस्कृति और धर्म को वे तहस नहस कर गए? क्या ब्रिटेन इस बात के लिए माफी मांगेगा कि 1940 में जब भारत में अकाल और भुखमरी की स्थिति थी, लाखों लोग मर रहे थे, उस समय करोड़ों टन गेहूं भारत से ब्रिटेन भेजा जा रहा था? क्या ब्रिटेन भारत के बंटवारे के लिए माफी मांगेगा? क्या फूट डालो शासन करो की रणनीति के तहत खींची गई रेडक्लिफ रेखा, जिसने भारत और पाकिस्तान दो देशों को अस्तित्व में लाया, एक देश को धार्मिक आधार पर खंडित किया गया, 10 लाख लोगों की मौतें हुई, क्या यह माफी मांगने के लिए पर्याप्त कारण नहीं है? वह ब्रिटेन जिसके नाम से पहले ग्रेट लगाया जाता था, क्या उपनिवेश काल में भारतीय राजनीतिक कैदियों पर किए गए अत्याचारों के लिए भी माफी मांगेगा? अंडमान की जेल में जिस तरह से कैदियों को कोल्हू का बैल बनाया गया था, जिस तरह से उन पर शारीरिक और मानसिक यातनाएं प्रतिपादित की थी, क्या वे माफी मांगने योग्य पर्याप्त कारण नहीं है? क्या भारत के माथे पर सपेरों और मदारियों का देश लिख जाने वाले ब्रिटेन को इस बात का एहसास है उन्होंने इस भूभाग का कितना शोषण किया, दोहन किया, कितनी राशि वे लूट कर ले गए? माफी रहने दें, यह स्वीकार कर लिया जाए कि विकसित देशों की श्रेणी में खड़ा ब्रिटेन सफेद पोश लुटेरा था। उपनिवेश के दौर में भारत और ब्रिटेन का अध्ययन कर रही अर्थशास्त्री उत्सा पटनायक ने गहन अध्ययन के पश्चात यह बताया है, 3175 लाख करोड़ रुपए की लूट ब्रिटेन द्वारा भारत के भूभाग से की गई। इसे लौटाना तो छोड़िए, आज उस देश की हैसियत में भी नहीं, लेकिन पर्याप्त शर्मिंदगी के साथ उन्हें यह तो स्वीकार करना ही चाहिए कि जब वे भारत भूमि में व्यापार करने आए थे, यह समृद्ध भूभाग था।
उस दौर में भारत 22 प्रतिशत वैश्विक जीडीपी में अपना योगदान करता था और जब वे भारत को छोड़कर गए उस समय भारत का हिस्सा महज चार प्रतिशत या उससे भी कम रह गया। हाँ, जलियाँवाला बाग नरसंहार उपनिवेशकालीन ब्रिटेन का वास्तविक चेहरा है। अमृतसर में शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर रहे लोगों पर चारों ओर से घेर कर जनरल डायर ने जिस तरह अंधाधुंध गोली चलाई, जिसमें सरकारी रिकॉर्ड के अनुसार 400 जाने, जबकि प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार हजारों जाने गई थीं, 2000 से अधिक लोग घायल हुए थे। तो ब्रिटेन यह जान ले कि इस घटना ने ही भारत से उनके बोरिया बिस्तर बांधने के उपक्रम की शुरुआत की थी। रही माफीनामे की बात, तो वो हमारे शहीद उधम सिंह ने बहुत पहले ही जनरल डायर को परलोक भेजकर आपसे लिखवा लिया था। ब्रिटेन जैसे साम्राज्यवादी देश आज मानवता और मानवाधिकार के पैरोकार बनकर बैठे हुए हैं। उनके माफीनामों से न उनका रक्तिम इतिहास धुल सकता है, न ही भुलाया जा सकता। हाँ, यदि इस मुद्दे के कारण लेबर पार्टी को चुनाव में फायदा होता है तो मैं इसे भारत की वैश्विक बढ़ती हुई ताकत का उदाहरण ही मानूंगा। इसमें ग्रेट ब्रिटेन की न कोई मानवता है और न बड़प्पन। मित्रों, आज इतना ही। फिर मिलता हूं किसी नई कहानी के साथ। अगर आपको मेरा यह चैनल पसंद आ रहा है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें। आप इस कहानी को लाइक या शेयर भी कर सकते हैं। नमस्कार।